तो हिलो दोस्तो फाइनली जियो और याइटेल की तरप से बड़ी ख़बर सामने आ चुकिए जियो और याइटेल ने अपने रीचार्ज प्राइजेस बढ़ा दिये और आज मैं आपको बताऊंगा कि जियो और याइटेल ने अपने रीचार्ज में कितनी मेंगाई किये और आप इन रीचार्च को किस तरह से कम प्राइज में कर सकते हैं तो जेहन दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त विजियो और आपका स्वागत हमारे नीव कूल और सटेक्ट चैनल में दोस्तों वीडियो में आगे बड़ने से पहले अगर आपने वीडियो को लाइक निके तो दे दिया तक ही जब भी दिसंबर 2023 के बास से हमारी 5G नेटवर्स विदाए अच्छी हो जाएंगी तो हमारे रीचार्च में महेंगाई कर देंगे हमारे रीचार्च प्लान बढ़ा देंगे और दोस्तों जियो ने ऐसा ही कुछ किया अपने रीचार्च प्लान बढ़ा दी लेकिन दोस्तों इसके पीछे भी कुछ कारण होगा दोस्तों आपने कुछ दिन पहले एक news तो सुनी होगी कि जीओ का जो नेटवर्क है वो सही तरीके से काम नहीं कर पा रहाता दोस्तों जीओ का केना है कि हमारे रीचार्च प्लान के value कम होने के कारण हमारे जो नेटवर पर invest करेंगे और अपने network को जो है और भी बेतर बनाएंगे दोस्तो अब बात कर लेते हैं recharge prices की की आखिरकार अपने recharge पर इनने कितने prices increase किये कितना prices बढ़ाया है और दोस्तो आपको unlimited फैब जी कितने prices पर मिलेगा कौन से प्लान पर मिलेगा और दोस्तो आप जो है कम price में जो अभी की date में recharge चल रहे हैं उनको करके किस तरीके से जो है लंबे समय तक आप एक कम price में recharge कर सकते हैं दोस्तो जैसा कि आप screen पर दे सकते इस screen पर आपको एक chart दिख रहा है और यहां पर आपको सबसे पहले देख सकते हैं इस chart में आपको सबसे है monthly recharge दिया है monthly recharge की जो कितने महेंगे आपके कर दी गया है सबसे हैं आपका 105 पर वी डाटा मिलता था और दोस्तो 28 दिन का रिचार्च था, मन्थली मतलब 28 दिन का रिचार्च प्लान थे आपके, तो इसमें देखिए 155 का जो ए 155 वाला जो रिचार्च था आपका, वो कर दिया 189 का, मतलब इस पर 50 रुपे बढ़ा दिया है, मतलब आप दोस्तो यहाँ पर बताऊं, 209 रुपे में भी करता था 249 वाला रीचार्ट अब दूस्तों यहाँ पर बताएं 249 वाला रीचार्ट आपका कर दिया है 299 रुपे का मतलब 300 का लगबग यहाँ पर कर दिया है तो यह भी कापी ज़्यादा मेहंगा कर दिया है दोस्तो सबसे पड़ी बात में आपको यहाँ पर बताऊंगा कि अगर आप जो है 2GB से उपर का रिचार्ज करते हो तभी आपको unlimited 5G मिलेगा बढ़ना नहीं मिलेगा क्योंकि दोस्तो यह जो आपका 249 वाला रिचार्ज था इसमें आपको 10GB डाटा पैड़े मिलता था तो इस में जो है सिर्फ 14GB डाटा ही मिलेगा और 4G आप इसमें चला सकते हैं अब दोस्तो बात करें 349 वाले रिचार्ज की तो 349 वाला जो रिचार्ज यह आपका हो चुका है 399 का मतलब सीदे-सीदे यह आपका 400 रुपे का हो चुका है और दोस्तो यहाँ पर जो है आपका 489 दोस्तो यह जो टू मंत का रिचार्ज प्लान था आपका जो आपका 499 रुपे का था और दोस्तो यहाँ पर आपका 533 रुपे का भी जो है आपका 2GB डाटा पैड़े मिल रहा था 56 दिनों के लिए यह भी आपका 629 रुपे का कर दिया है इस पे भी आपके जो है लगबग 100 से 100 के आसपास रुपे यहाँ पर बढ़ा दी गया है अब दोस्तो यहाँ पर आपका 3 मंद का जो प्लान था उसमें सुन लीजे कितने कि इसमें जो है कितना बढ़ाया है कितना मेंगा किया रिचार्ज तो 395 रुपे जिसमें आपको 6GB डाटा मिलता था 84 दिन के लिए अब दोस्तो यह रिचार्ज प्लान देखिए कितने को कर दिया है 489 रुपे का कर दिया है दोस्तो जो आपका 6GB डाटा मिलता था जिसमें 3 महीने का आपको मिलता था अल्लिमिटेड सिर्फ 6GB डाटा मिलता था और आप अल्लिमिटेड जो है 5G network चला सकते थे वो आपको कर दिया 419 रुपे का इसको भी महेंगा कर दी है। काफ़ी सारे यूजर जो इसका काफ़ी बेनेफिट ले रहे थे, लेकिन अब ये भी महेंगा कर दी है, 419 रुपे का आपका सीधे-सीधे कर दिया है। और सिर्फ इसमें आपको 6 GB total data मिलेगा, 5 GB आप इसमें unlimited चला सकते हैं, अब दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं, अपने 666 रुपे बाली recharge की तो जिसमें आपको 1.5 GB data पैड़े मिलता है, अब दोस्तों यहाँ पर 84 दिन के लिए 799 रुपे का कर दिया है, यह आपका 799 रु 899 रुपे के रीचार्च की जिसमें आपको 3 GB data पैड़े मिलता था, तो यह आपका 84 दिन के लिए, जो 3 मंद के लिए, यह आपका कर दिया है 1199 रुपे का, यह भी कापी ज़्यादा महेंगा आपको कर दिया है, लगबग 200 के आसपास इसको बढ़ा दिये गया है, और दोस् 999 रुपे का रीचार्च, इसमें आपको 5 GB data पैड़े मिलता था, 365 दिन के लिए, तो यह भी बढ़ा कर आपको 300, 3599 का कर दिया, मतलब सीधे सीधे इस पे आपको 500 रुपे का बढ़ा दिये है, अब दोस्तों बात कर लेते हैं data add on recharge की, तो इसमें आप दे सकते हैं यहापर 15 रुपे का रीचार्च था, जिसमें आपको 5 GB data मिलता था, और दोस्तों यहाँ पर यह रीचार्च कर दिया, आपका 19 रुपे का, 25 रुपे का रीचार्च था, 2 GB data मिलता था, यह रीचार्च आपको कर दिया है, 29 रुपे का, और दोस्तों यहाँ पर आपका 25 रुपे का र अब जोषटमरी नहीं यह पाल तसे जाल कूशी ए मताहिए, brighten है को फैर रहर जोषट में आपको 209 रुपे कर दो था इसमें आपको सारे रीचार्ट जो लगवग मेंगे होने वाले हैं कई ऐसे रीचार्ट जो हैं यहाँ पर नहीं दी गए हैं जो मेंगे होने वाले हैं और दोस्तों यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आप किस तरीके से इन रीचार्ट को कम प्राइज में कर सकते हैं दोस्तों जादा दिनो आपको अभी मिल रही है बो सुवीदा आपको बाद में भी मिलेगी Recharge Plan महेंगे होने के बाद भी जो है, बो सुवीदा आपको मिलेगी लेकिन दोस्तों, यह Tales में जो है एसी सुवीदा नहीं है आपको आपको JIO Network के वो आपकर Recharge Plan खतम होने के बाद आपका जो recharge plan है वो automatically active हो जाता है बट यह टेल में ऐसा कुछ नहीं है यह टेल में आप ऐसा नहीं कर सकते हैं आप ऐसा सिर्फ जियो में कर सकते हैं आगी दोस्तों यह जो PDF फाइले में अपने टेलेग्राम चैनल पर upload कर दूँगा आप बहां से जाकर देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में मेरे टेलेग्राम चैनल का लिंक है और दोस्तों आप हमें कमेंट सेक्षन में ज़रू बता है कि आपको जो जीयो का और यह टेल का अपडेट है रीचार्ड प्लान का वो कैसा लगा और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरू कर दीजिए और चैनल पना चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए दोस्तों मिलते हैं एसी नए ब्रूसा तब तक लिए बाबा जे हिंद